राम राम, जय छत्तीसगढ़। आप सबके मोर यूट्यूब चैनल Sach Se Sakshatkar में हार्दिक अभिनंदन एवं स्वागत है। बिलासपुर संभाग के दूसरा अंक में हम शुरुआत करथन जांजगीर चांपा जिला से। जांजगीर से ही शुरुआत करथन। देखो यहाँ पे बड़ा नाम नारायण चंदेल जी, विपक्ष के नेता, भारतीय जनता पार्टी, congress के मंडी अध्यक्ष, अभी अभी आपके bjp से, बहुजन समाज पार्टी से bjp, bjp से जोगी congress, जोगी congress से congress, व्यास कश्यप जी। यहाँ पे रवि पांडे, मोतीलाल देवांगन जी बड़ा दावेदारी से, लेकिन congress के प्रत्याशी व्यास कश्यप जी ला bhupesh baghel के मदद मिली, विशेष सहयोग मिली, प्रत्याशी बन गए। नारायण चंदेल जी के परिवार के एंटी इनकम्बेंसी को फायदा मिला थे, मान के चलो आप। जोरदार लड़ाई है, कहना मुश्किल है कि कौन जीती कौन हारी। काबर के अगर नारायण चंदेल जी के व्यक्तिगत छवि तो बहुत अच्छा है, लेकिन राजनीति में जनता बहुत कुछ देखते। यहाँ पे जोगी congress के त्रिवेदी जी भी लड़ते थे, लेकिन मोला ये लगते कि अगर त्रिवेदी जी कम वोट पागे तो फायदा नारायण चंदेल जी है, ज्यादा वोट पागे तो व्यास कश्यप, सॉरी ज्यादा वोट पागे तो नारायण चंदेल जी ला फायदा है, कम पागे तो व्यास कश्यप जी ला फायदा है। नेक टू नेक लड़ाई है, दोनों में से कोई भी जीत सकते हैं, आप मान के चलो। लेकिन बोला कहीं ना कहीं लगते कि congress के रवि पांडे और मोतीलाल देवांगन जी अगर साथ दे दे हो ही अंदर से तो व्यास कश्यप के मोला पड़ला भारी लगते। अगर congress एक होके नहीं लड़े हो ही तो नारायण चंदेल ला एज मिल सकते। अब आ जाओ आप जांजगीर चांपा के बाद अकलतरा सीट, चतुष्कोणी मुकाबला। सौरभ सिंह दमदार नेता एमएलए bjp के, बहुजन समाज पार्टी से भी एमएलए रही से, क्या स्थिति है। खुद के परिवार में राघवेंद्र सिंह जी, जगह पिताजी एमएलए से राकेश सिंह जी, राघवेंद्र सिंह congress के जिला अध्यक्ष, congress से प्रत्याशी। जोगी congress amit jogi जी के पत्नी ऋचा जोगी जी, पिछला चुनाव बहुजन समाज पार्टी और जोगी congress मिलकर लड़े रही से 1800 वोट से हारिस, लेकिन बहुजन समाज पार्टी के भी दमदार नेता विनोद शर्मा जी यहाँ पे चुनाव लड़े थे। चतुष्कोणी मुकाबला है, आकलन करना बहुत कठिन है, बहुत कठिन मान के चलो आप। जहां पे ट्रेंगल फाइट और चतुष्कोणी मुकाबला होते वहां पे आकलन के गलत होने के संभावना ज्यादा रहते। फिर भी लेकिन मोला बता देता हूं मैं, ऋचा जोगी और सौरभ सिंह के बीच में मोला मुकाबला फंसे हुए लगते, कोई भी दोनों में जीत सकते, लेकिन सौरभ सिंह एक वेल क्वालिफाइड यूपीएससी क्लियर करे हुए कैंडिडेट है, लोकप्रिय है। यहाँ पे आपके राजपूत समाज, ठाकुर समाज के बोलबाला है, लेकिन ऋचा जोगी एक सौम्य सरल महिला, बड़ा आ, व्यवहार कुशल, सौम्यता से सौम्यता के प्रतिमूर्ति जैसे रेणु जोगी जी वैसे ऋचा जोगी जी, ओकर फायदा वाला मिली, नुकसान हो ही तो बसपा और जोगी congress के दोनों का अलग अलग लड़े से फाइट है। आप देखत रहो अकलतरा आपके जांजगीर चांपा, जांजगीर चांपा, अकलतरा और पामगढ़। पामगढ़ के बारे में अब भी बता रहा हूं पिछले अंक में। यहाँ पे इंदु बंजारे जी बहुजन समाज पार्टी के एमएलए बहुत ताकतवर है। हालांकि ओकर जेठ के देहांत के बाद कोरोना काल में दुर्भाग्यपूर्ण श्रद्धांजलि देते हुए कही था मैं, वो बड़ा नेता से बड़ा रणनीतिकार, कुशल राजनीतिज्ञ, ओकर डेथ होए के बाद इंदु बंजारे थोड़ा सा रणनीति में कमजोर पड़े। यहाँ पे bjp पेच फंसा है। बहुजन समाज पार्टी के ही नेता दो दो बार के जनपद सदस्य संतोष लहरे ला टिकट दे। गोरेलाल बर्मन जी के टिकट कटे के बाद वो निर्दलीय तो नहीं लड़े थे, लेकिन जोगी congress से लड़ा थे। गोरेलाल बर्मन बड़े कलाकार और congress से सेजराज हरवंश बड़ा बड़ा नाम, बड़ा नेता। चरणदास महंत जी अड़ के चुनाव टिकट दिला है, जोरदार चुनाव उहू लड़े है। देखो का हो ही पूरा परिवार ताकत झोंके रही से शेषराज हरवंश होकर बेटी मन कुछ भी हो सकते, लेकिन मोला लगते कि बहुजन समाज पार्टी के पाया ला हिलाना इन सब के बर आसान नहीं है, लेकिन फिर भी संतोष लहरे जबरदस्त चुनाव लड़े, मान के चलो आप। ये हो गए आपके जांजगीर चांपा जिला के तीन सीट। अब आ जाओ आप जीपीएम। हालांकि कोटा ला राय बिलासपुर जिला में जोड़ना चाहिए, लेकिन मैं शुरू से ला गोरेला पेंड्रा मरवाही जीपीएम में जोड़ के चला था, काबर के का कुछ हिस्सा कोटा माथे मरवाही। मरवाही में वापस एमएलए के के ध्रुव जी डॉक्टर, 25 साल बीएमओ, 20 साल मरवाही के फिर से टिकट दे, बगावत हुई। 40-45 बड़े congress के नेता, जनपद अध्यक्ष, सरपंच पार्टी छोड़ दी। amit jogi के रणनीति काम आगे जो पहले से प्रत्याशी घोषित नहीं करीस। गुलाब राज जो पूर्व में congress से लड़ रही से जोगी जी के खिलाफ, वो जोगी जी से congress से छोड़ के आपके जोगी congress से लड़े थे, congress ला छोड़ के भारतीय जनता पार्टी अपन सरपंच और पूरा रिटायर्ड फौजी प्रणव कुमार मरपच्ची ला टिकट दे। ओला संगठन के कमी, कार्यकर्ता के कमी के सामना करने पड़ते हैं। यहाँ पे मोला लगते कि मरवाही कुम्हारी इलाका में, आपके परासी इलाका में जरूर congress और bjp के बीच में लड़ाई है। काबर की परासी इलाका वहीं आसपास के गांव के वो सरपंच है bjp के कैंडिडेट मरपच्ची जी, लेकिन गोरेला पेंड्रा और पेंड्रा रोड के इलाका में जहां पे ज्यादा वोट है मरवाही क्षेत्र के, आपके दानी कुंडी से ए तरफ के एरिया, आपके कोटमी के आसपास के इलाका, यहाँ पे गुलाब राज जबरदस्त समर्थन मिला थे। सरपंच, पंच, जनपद सदस्य जतका कांग्रेसी मर रही से वो गुलाब राज के साथ देवा थे। मोला लगते यहाँ पे लड़ाई डॉक्टर के के ध्रुव और गुलाब राज के बीच में है। जोगी congress मामला प्लस और एस दिखते। कोटा रेणु जोगी जी विधायक बहुत कम समय में पिछला चुनाव जीती, सिंबल बदले के बाद भी चुनाव जीत गए। चुनाव लड़े के एकदम स्टाइल ही अलग है। पचहत्तर सत्तर पचहत्तर परसेंट वोट खोनसरा जंगल के इलाका में, बेलगहना के अंदर वाला जंगल के इलाका में, वहां पे अच्छा अच्छा प्रत्याशी नहीं पहुंच सका है। वहां पे रेणु जोगी कई महीना से सक्रिय है, आदमी मन सक्रिय है। यहाँ पे अटल श्रीवास्तव जी बड़ा नाम, लोकसभा चुनाव लड़ रही से।
bhupesh baghel के बड़ा करीबी bhupesh baghel के कहना है यहाँ अटल नहीं मैं लड़ रहा हूं। कहा होई प्रतिष्ठा दांव पे लगे bhupesh baghel जी के राजनांदगांव, कोटा और पाटन में बहुत बुरी तरह तीनों में फंसे एक प्रतिष्ठा bhupesh baghel जी के मान के चलो। लेकिन भारतीय जनता पार्टी यहाँ पे मास्टर स्ट्रोक करी। जूदेव परिवार नाम ही काफी, दिलीप सिंह जूदेव जी के बड़ा चर्चा के केंद्र बिंदु ये एरिया जशपुर से कोटा में आके चुनाव लड़ते होकर मंझला बेटा प्रबल प्रताप सिंह जूदेव जी हिला के रख दे। अर्बन एरिया कोटा, बेलगहना, गौरेला, पेंड्रा में लगते मतलब भाजपा ला बढ़ते और सेकंड और थर्ड में congress और रेणु जोगी जी, लेकिन जंगल पट्टी में रेणु जोगी जी और भारतीय जनता पार्टी के बीच में लड़ाई लगते। कोटा के आदमी मन ऐसे संसाधन, ऐसे पैसा रुपया के चुनाव कभी नहीं देखे जो ए समय देखे का हो ही इंतजार करो लड़ाई मतलब congress और जोगी congress के बीच में लड़ लगते, गलत हो सकता हूं माफ करूं, लेकिन यही मोला लगते। ये हो गया आप जीपीएम के दो सीट। अब आप आ जाओ मुंगेली, हालांकि बिल्हाला सब बिलासपुर में लेते, लेकिन ओला मैं मुंगेली में लेके चलता हूं। लोरमी यहाँ पे बड़ा उलटफेर हुई। जिला अध्यक्ष सागर सिंह बैस जी जिला अध्यक्ष पद से इस्तीफा दे के जोगी congress के कैंडिडेट बन गए। अचानकपुर छपरवा के जंगल ये लोरमी विधानसभा में थे, यहाँ पे दबंग नेता रही से जोगी congress से चुनाव जीते रही से धर्मजीत सिंह जी भाजपा से तखतपुर से चुनाव लड़ते, ओकर फायदा आपके arun sao जी मिला थे। लेकिन आप लोग मैं बताता हूं, मैं congress से थानेश्वर साहू के लड़े के बाद भी यहाँ पे डायरेक्ट फाइट है जोगी congress और arun sao के बीच में। यहाँ पे एक सतनामी समाज के लड़का बर्मन वो जबरदस्त तहलका मचा के रखे, अपन समाज के अंदर में एक क्रांतिकारी बदलाव के बात करते थे, सपोर्ट वाला जोरदार मिला थे। कर कारण congress के प्रत्याशी ला मैं असहाय के रूप में पाता हूं। यहाँ पे भी लड़ाई जोगी congress और arun sao के बीच में है। अगर arun sao जी प्रदेश अध्यक्ष नहीं होती, मुख्यमंत्री के प्रबल दावेदार नहीं होती भाजपा के सत्ता बहुमत मिले के बाद, तो मैं बिल्कुल बोल देता कि arun sao जी चुनाव हार गए। यहाँ पे आखिरी आखिरी में यह चर्चा चली कि आप विधायक नहीं मुख्यमंत्री चुन रहे हो, ये बात arun sao ला फायदा में पहुंचा दी। और शायद सागर सिंह बैस जी यही लड़ाई में, भावनात्मक लड़ाई में और arun sao के कद काठी के कारण थोड़ा सा पीछे हो गए। arun sao ला मैं विनिंग कैंडिडेट के रूप में देखता हूं, एज देखता हूं मजबूती स्थिति में। सिर्फ कारण ये कि arun sao जी मुख्यमंत्री बन सकते हैं या बड़े मंत्री बन सकते हैं। अब आ जाओ आप मुंगेली, कद्दावर नेता, छह बार के एमएलए, दो बार के सांसद, पूर्व मंत्री पुन्नूलाल मोहले जी, ये सामान्य और ओबीसी वर्ग के चहेता नेता है, कभी चुनाव नहीं हारे अपन जीवन में। ऐसे सौम्य सरल नेता बहुत संघर्ष करे, सामना करे पड़ते हैं। आप काकर से congress के जिला पंचायत उपाध्यक्ष युवा नेता संजीत बनर्जी जबरदस्त चुनाव है, नेक टू नेक फाइट है, लेकिन सीधा सपाट बात मोला लगते अंतिम में चुनाव आता तक पुन्नूलाल मोहले जी यहाँ पे एज मिल गए। बिल्हा वापस कभी सियाराम कौशिक एमएलए, कभी धर्म कौशिक एमएलए, कभी सियाराम कौशिक एमएलए, कभी धर्म कौशिक। सियाराम कौशिक जी सरपंच से राजनीति करिस और दोनों शायद मंडी अध्यक्ष रह चुके। क्या स्थिति है? धर्म कौशिक जी तकलीफ में है, आपने ईमानदारी से बताता हूं मैं। राजेंद्र शुक्ला जी यहाँ प्रबल दावेदार रही से, पूर्व में चुनाव लड़े रही से और यही सियाराम कौशिक के जोगी कांग्रेस से लड़े के कारण ओला डिफीट के सामना करे पड़िस, हार के सामना करे पड़िस, वापस वो कांग्रेस में आके प्रत्याशी बन गए। मोला लगते कि धर्म कौशिक जी के व्यवहार, ओकर तौर तरीका और भी जन ओकर स्टाइल है, पॉलिटिकल स्टाइल, मोला लगते वैसे भी यहाँ पे हमेशा कई बार ज़्यादातर समय देखे पड़ते परिवर्तन हो जाते। मोला लगते सियाराम कौशिक के पड़ना भारी है और धर्म कौशिक जी ले दरी मुश्किल के सामना करे पड़ी। ये मोर आकलन आपके बिलासपुर संभाग के कंप्लीट हुआ थे। जोरदार कमबैक है। ये इलाका में पहले भी भारतीय जनता पार्टी सात सीट जीते रही से, जोगी कांग्रेस के अच्छा प्रभाव रही से, बसपा भी अच्छा चुनाव जीते रही से। यहाँ पे कांग्रेस के संभाग में बिल्कुल कमजोर है। अगर कोरबा और रायगढ़ छोड़ दो, बाकी नीचे के हिस्सा में कांग्रेस बहुत कमजोर रही से। भारतीय जनता पार्टी के सीट बढ़ सकते, बहुजन समाज पार्टी के बिलाईगढ़ इस संभाग में ऐसे बढ़ सकते। कांग्रेस टिकट वितरण के कारण नुकसान में है। और मैं आप लोग बताऊं, अंतिम मोर विश्लेषण आई, ये विश्लेषण ये आकलन आप लोग कैसे लगिस जरूर कमेंट्स करके बताओ। लाइक शेयर सब्सक्राइब करत रहियो। जय भारत माँ, जय छत्तीसगढ़ महतारी।